Hello everyone, welcome back. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे euglena के बिहेवियर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे euglena का रिएक्शन टू लाइट। तो देखिए, euglena एक फोटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है। इसके पास क्लोरोफिल कंटेनिंग क्लोरोप्लास्ट होते हैं, जिनके कारण ये सनलाइट की प्रेजेंस में अपने खुद का खाना सिंथेसाइज कर सकता है। तो जाहिर सी बात है कि ये एक लाइट लविंग ऑर्गेनिज्म है। ये अपने फ्लैजिलम की मदद से लाइट के टुवर्ड्स स्विम करता है और इसीलिए इसको कहते हैं हम पॉजिटिवली फोटोटैक्टिक। लाइट के रिस्पेक्ट में जो मूवमेंट होती है उसको कहा जाता है फोटोटैक्सिस। नेगेटिवली फोटोटैक्टिक वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो लाइट से दूर भागते हैं। अब देखिए, euglena के पास तो कोई आई नहीं है, तो इसे कैसे मालूम पड़ता है कि लाइट किस तरफ से आ रही है? ऐसे में ये अपना एक special structure called photoreceptor apparatus का यूज करता है, जो इसको लाइट के टुवर्ड्स सेंसिटिविटी प्रोवाइड करता है और इसकी मदद करता है to orient itself towards the source of light. वैसे तो मैंने फोटोरिसेप्टर अपैरेटस को मॉर्फोलॉजी वाली वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, जिसको देखने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पर इस वीडियो के लिए मैं आपको बता दूं कि जो फोटोरिसेप्टर अपैरेटस होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बनता है। पहला है स्टिग्मा यानी कि रेड आई स्पॉट और दूसरा है इसका paraflagellar body. Stigma lipid droplet से बना होता है और हर लिपिड ड्रॉपलेट में एक रेड कलर का कैरोटेनॉइड पिगमेंट होता है, जिसकी वजह से स्टिग्मा रेड कलर का अपीयर होता है। पैराफ्लैजेलर बॉडी जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों फ्लैजिला के बेस पर प्रेजेंट होता है। कैसे euglena में ये पैराफ्लैजेलर बॉडी और स्टिग्मा मिलकर इसको सेंसिटिविटी प्रोवाइड करते हैं टुवर्ड्स लाइट, ये हम आगे पढ़ेंगे। पर इससे पहले हम देख लेते हैं क्या होगा अगर हम euglena को एक प्लेट में कल्चर करें। मान लीजिए ये मेरी कल्चर प्लेट है और उसके ऊपर मैंने फेंकी एक बीम ऑफ लाइट। अब इसी प्लेट के आधे हिस्से को मैंने कवर कर दिया है, जिसकी वजह से जो ये आधा हिस्सा है ये अब शेडी एरिया है, यहाँ पे कोई लाइट नहीं पड़ रही। जो बाकी का आधा हिस्सा है उसके ऊपर डायरेक्ट बीम ऑफ लाइट पड़ रही है। तो ऐसे में ये ऑब्जर्व किया जाता है कि जो बीच वाला हिस्सा होता है जिस पे मॉडरेट लाइट पड़ रही है, सारे यूग्लिने वहाँ पे आकर अपने आप को ओरिएंट कर लेते हैं और वहाँ पर आकर वो इकट्ठा हो जाते हैं। इससे हमें ये पता चलता है कि euglena को मॉडरेट इंटेंसिटी की लाइट में रहना तो पसंद है, बट वो स्ट्रॉन्ग लाइट और शेडी एरिया दोनों को ही अवॉइड करता है। अब काफ़ी लंबे वक्त के लिए अगर आप euglena को अंधेरे में रखते हैं तो वो अपने सारे क्लोरोप्लास्ट लूज करके heterotrophic mode of nutrition show करने लग जाता है। अब हम देखते हैं शॉक रिएक्शन इन euglena और कैसे इसकी मदद से euglena अपनी डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट को चेंज करता है। तो जैसा कि हम जानते हैं, euglena अपने फ्लैजिलम की मदद से लाइट सोर्स के टुवर्ड्स स्विम करता है। ये अपने आप को लाइट सोर्स से आने वाली बीम ऑफ लाइट के पैरेलल ओरिएंट कर लेता है और फिर फ्लैजिलर मूवमेंट से उस सोर्स के टुवर्ड्स मूव करता है।
अब जैसे ये मेरा लाइट सोर्स है और सामने से लाइट पड़ रही है, तो ये जो मेरा euglena है ये लाइट सोर्स के टुवर्ड्स मूव करेगा। अब ये आगे बढ़ने के साथ-साथ अपने खुद की एक्सिस के रिस्पेक्ट में भी रोटेट करता जाएगा। अब हमने कहा कि euglena के ऊपर ये सामने से लाइट डाली जा रही है जिसके टुवर्ड्स वो स्विम कर रहा है। अब हमने क्या किया कि हमने इस लाइट को बंद करके इस पर साइड से लाइट डालनी शुरू कर दी। ऐसे में क्या होगा वो हम अब पढ़ने जा रहे हैं। तो देखिए, जैसे कि मैंने कहा कि euglena का जो स्टिग्मा और पैराफ्लैजेलर बॉडी है वो दोनों मिलकर euglena को लाइट के टुवर्ड्स सेंसिटिविटी प्रोवाइड करते हैं। तो वो कैसे, वो किस प्रकार से euglena को लाइट के टुवर्ड्स सेंसिटिविटी प्रोवाइड करते हैं, वही अब हम देखने जा रहे हैं। तो ये वाला जो डायग्राम है, इस डायग्राम को अगर आप ध्यान से देखें तो ये मेरा एक euglena है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो euglena का जो फोटो रिसेप्टर अपैरेटस है उसमें मैंने कहा कि एक होता है स्टिग्मा। यहाँ पे जो उन्होंने ये ब्लैक डॉट दिखाई हुई है, यही ब्लैक डॉट एक्चुअली स्टिग्मा को रिप्रेजेंट कर रही है। अब देखिए, हमने सामने वाला जो लाइट ऑफ सोर्स है उसको बंद कर दिया है, तो लाइट यहाँ से आने की बजाय अब यहाँ से आ रही है। पर ओरिजिनली तो euglena भी आगे ही बढ़ रहा है, क्योंकि euglena को तो एकदम से नहीं पता लगा ना कि अब उसका लाइट सोर्स बदल गया है, तो एकदम से तो अपनी राह नहीं बदल सकता। तो क्या होगा कि जब वो आगे बढ़ रहा होगा तो जैसे उसका जो ये स्टिग्मा है, हमने कहा ये उसका स्टिग्मा है, अब आगे बढ़ते हुए एक रोटेशन में जो euglena का स्टिग्मा है वो इस तरफ है। जब स्टिग्मा इस तरफ है तो जब लाइट आएगी, अब पैराफ्लैजेलर बॉडी की पोजीशन कैसे रहती है, यहाँ पे ये मान लीजिए मेरा फ्लैजिलम है, ठीक है, ये मेरा फ्लैजिलम है और पैराफ्लैजेलर बॉडी को मैंने यहाँ पे रेड से डोनेट कर दिया, ठीक है। तो मान लीजिए ये मेरी पैराफ्लैजेलर बॉडी है जो मैंने रेड से बनाई है, काफ़ी बड़ी बनाई है ताकि आपको आराम से समझ में आ जाए। तो ये मेरी पैराफ्लैजेलर बॉडी थी और अब क्या होगा कि जब इस तरीके से पैराफ्लैजेलर बॉडी पे लाइट पड़ेगी तो ये इल्यूमिनेट रहेगा, ठीक है, इस पर रोशनी पड़ रही है। तो ऐसे में ये एक सिग्नल है कि चलो आगे बढ़ते जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर अब क्या होगा, अब जब euglena अपनी एक्सिस के अराउंड रोटेट कर रहा है, जैसे कि ये euglena की लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है, जैसे कि मैंने कहा कि आगे बढ़ने के साथ साथ वो अपनी एक्सिस के अलोंग रोटेट भी करता है, तो जब euglena rotate कर जाएगा तो उसका जो ये, ये जो स्टिग्मा है, ये स्टिग्मा अब जो है वो उल्टी साइड आ जाएगा, ठीक है, अब इस साइड पे राइट की तरफ पे आ जाएगा। तब क्या होगा, जब इस पर लाइट पड़ेगी तो अगेन मैं यहाँ पे अपना एक फ्लैजिलम बना लेती हूँ, ये मेरा फ्लैजिलम हो गया और यहीं पे मेरा यहाँ पे कुछ पैराफ्लैजेलर बॉडी हो गई जिसको मैं अब रेड कलर से शो करने जा रही हूँ अगेन। तो ये मेरा मान लीजिए पैराफ्लैजेलर बॉडी है, तो अगेन लाइट पड़ रही है ना, अब euglena पे अगेन लाइट पड़ेगी, पर इस तरफ जब euglena पे लाइट पड़ेगी तो क्या होगा कि ये जो पैराफ्लैजेलर बॉडी है इसके और लाइट के बीच में स्टिग्मा आ जाएगा, तो स्टिग्मा की शेडो पैराफ्लैजेलर बॉडी पर पड़ेगी। मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ, मैं एक और डायग्राम से इसको बना के आपको दिखाती हूँ। मान लीजिए ये मेरा euglena है, ये उसका है मेरा रेजरवॉयर। रेजरवॉयर में थे मेरा ये एक बड़ा वाला फ्लैजिलम और ये मेरा छोटा वाला फ्लैजिलम, ये इनके जंक्शन पर था मेरा पैराफ्लैजेलर बॉडी और यहाँ पर लेटरल साइड पे मैंने बना दिया अपना ये स्टिग्मा। तो ये पर्पल कलर से I have shown the stigma. तो मैं क्या कह रही हूँ कि जब लाइट आ रही है इस तरीके से, इस पे लेटरली जब लाइट पड़ रही है तो क्या होगा कि स्टिग्मा पैराफ्लैजेलर बॉडी और लाइट के बीच में पड़ रहा है। देखिए, जब euglena आगे मूव करना चाहता है तो ऐसे में पैराफ्लैजेलर बॉडी के ऊपर हमेशा लाइट पड़ती रहनी चाहिए। ये एक सिग्नल है कि अगर पैराफ्लैजेलर बॉडी कॉन्स्टेंटली लाइट से इल्यूमिनेटेड है तो जो ऑर्गेनिज्म है, euglena है, वो लाइट के टुवर्ड्स मूव कर रहा है। पर अब यहाँ पे जब स्टिग्मा के ऊपर लाइट पड़ेगी और क्योंकि स्टिग्मा लाइट सोर्स और पैराफ्लैजेलर बॉडी के बीच में है तो स्टिग्मा की शैडो इस पैराफ्लैजेलर बॉडी पे पड़ेगी। जब स्टिग्मा की शैडो पैराफ्लैजेलर बॉडी पे पड़ेगी तो क्या होगा कि पैराफ्लैजेलर बॉडी अब इल्यूमिनेट नहीं रहेगा, उसके ऊपर एक डार्कनिंग आ जाएगी। तो अब जो पैराफ्लैजेलर बॉडी है उसके ऊपर लाइट पड़ने की बजाय स्टिग्मा की शैडो पड़ेगी। तो हर एक रोटेशन में क्या होगा, रोटेशन में euglena का जो पैराफ्लैजेलर बॉडी है वो एक बार तो डार्कन होगा और एक बार वो लाइटेंड होगा। यहीं पे मैंने ये बात लिखी भी हुई है कि Euglena will swim towards the light source in a spiral manner such that paraflagellar body is constantly and uniformly illuminated. पर मान लीजिए अगर हमने लेटरल सोर्स ऑफ लाइट अब euglena पे डालना शुरू कर दिया है तो क्या होगा कि हर एक रोटेशन में जो शैडो है पिगमेंट की, पिगमेंट यानी कि जो कैरोटेनॉइड पिगमेंट स्टिग्मा में प्रेजेंट है, उनकी जो शैडो है वो पैराफ्लैजेलर बॉडी पर पड़ेगी और इसकी वजह से पैराफ्लैजेलर बॉडी का या जो बेस ऑफ फ्लैजेलम है उसका ऑल्टरनेट डार्कनिंग और इल्यूमिनेशन होता रहेगा। अब इस ऑल्टरनेट डार्कनिंग और इल्यूमिनेशन से क्या होता है, इससे एक शॉक रिएक्शन प्रोड्यूस होता है। तो हर बार जब भी ये पैराफ्लैजेलर बॉडी ऐसे डार्कन होगी उससे एक शॉक रिएक्शन प्रोड्यूस होगा और शॉक रिएक्शन की वजह से जो फ्लैजेलम है वो अपने आप को इस तरीके से चेंज करता है अपनी मूवमेंट को, जिससे जो बॉडी है euglena की वो राइट एंगल्स पे बेंड कर जाती है। अब ऐसे में ये बात भी ध्यान रखने की है कि euglena को तो नहीं पता कि किस तरफ से लाइट आ रही है, euglena को ये पता है कि उसका जो पैराफ्लैजेलर बॉडी है वो ऑल्टरनेटिवली डार्क और लाइट होता जा रहा है, ठीक है, उसके ऊपर लाइट पड़ रही है, फिर उसके ऊपर शैडो पड़ रही है, फिर उसके ऊपर लाइट पड़ रही है, फिर उसको शैडो पड़ रही है। तो उसको ये तो पता लग गया है कि भाई सामने से तो लाइट आ नहीं रही, जिस डायरेक्शन में मैं मूव कर रहा हूँ उस डायरेक्शन से अब लाइट आ नहीं रही है, क्योंकि अगर उसी डायरेक्शन से लाइट आ रही होती तो मेरा पैराफ्लैजेलर बॉडी कॉन्स्टेंटली इल्यूमिनेटेड रहता। तो उसको ये बात पता लग गई है कि अब लाइट कहीं और से आ रही है, पर अभी भी उसको ये तो नहीं पता कि लाइट किस तरफ से आ रही है, भाई लाइट लेफ्ट से आ रही है, राइट से आ रही है, उसको किस तरफ अपने आप को मोड़ना है।
तो वो क्या करेगा, वो एक एरर एंड ट्रायल मेथड से अपने आप को ओरिएंट करेगा, यानी कि वो कभी इधर की साइड पे या फिर इधर की साइड पे इस तरीके से वो मूव करेगा, बट उसका ये पर्पस रहेगा कि वो कुछ ऐसी अपनी बॉडी को ओरिएंट कर ले जिससे उसका जो पैराफ्लैजेलर बॉडी है वो कॉन्स्टेंटली और यूनिफॉर्मली इल्यूमिनेटेड रहे। एक बार वो कुछ ऐसी पोजीशन में आ गया कि अब उसकी पैराफ्लैजेलर बॉडी कॉन्स्टेंटली इल्यूमिनेटेड है, उसके ऊपर कोई शेडो नहीं पड़ रही, तो ये एक सिग्नल है कि अब मैं वापस से सोर्स ऑफ लाइट के टुवर्ड्स मूव कर रहा हूँ। तो इस तरीके से जो पैराफ्लैजेलर बॉडी और स्टिग्मा है, यानी कि जो फोटोरिसेप्टर अपैरेटस है, वो euglena को लाइट के टुवर्ड्स ओरिएंट करने में हेल्प कर रहे हैं। और क्या होता है कि अगर euglena का जो लाइट का सोर्स है वो चेंज हो जाए, अगर अब euglena का लाइट का सोर्स बदल जाए तो उसको अपनी डायरेक्शन भी बदलनी पड़ेगी, और उस डायरेक्शन को बदलने के लिए euglena शॉक रिएक्शन का यूज करता है, जिसमें जो पैराफ्लैजेलर बॉडी है उसका ऑल्टरनेटिव डार्कनिंग और लाइटनिंग की वजह से euglena अपनी बॉडी की मूवमेंट या बॉडी की डायरेक्शन को चेंज करता है। अब देखिए, जैसे कि हम देख के आए हैं कि euglena लाइट के टुवर्ड्स तो पॉजिटिवली फोटोटैक्टिक है, यानी कि वो लाइट के टुवर्ड्स मूवमेंट शो करता है। हाउएवर euglena एक और टाइप का रिएक्शन शो करता है जिसे हम कहते हैं अवॉइडिंग रिएक्शन। अब अवॉइडिंग रिएक्शन में क्या होता है कि हम मूवमेंट देख रहे हैं euglena की with respect to a chemical, mechanical और a thermal stimulus. Movement with respect to a chemical, mechanical या फिर कोई थर्मल स्टिमुलस, इसको कहा जाता है फोबोटैक्सिस। और euglena एक नेगेटिवली फोबिक ऑर्गेनिज्म है, यानी कि अगर इसको आपने कोई केमिकल, ठीक है, कोई आपने इसको केमिकल स्टिमुलस दे दिया या कोई मैकेनिकल स्टिमुलस दे दिया कुछ टच टाइप का, या फिर आपने इसको कुछ हीट से रिलेटेड यानी कि थर्मल स्टिमुलस दे दिया, तो euglena उसके अगेंस्ट एक अवॉइडिंग रिएक्शन शो करेगा, यानी कि उससे दूर भागेगा, ना कि उसके पास जाएगा। तो ऐसे स्टिमुलस के प्रेजेंट में euglena स्लोज डाउन, यानी कि वो धीरे हो जाता है, it stops, या फिर कभी-कभी तो it starts to move backwards, यानी कि पीछे के साइड पे वो मूव करना लग जाता है। तो ऐसा कैसे करता है वो भी देख लेते हैं। तो जैसे मान लीजिए ये मेरा euglena है और इसकी नंबर वन पोजीशन है। अब क्या होगा कि मान लीजिए आगे इसको एक ऐसा कोई स्टिमुलस मिला, केमिकल, मैकेनिकल या थर्मल, किसी भी टाइप का इसको मान लीजिए स्टिमुलस मिल गया। तो अब क्या होगा, ये इसे अवॉइड करना चाहेगा, ये चाहेगा कि भाई मैं इसे दूर भागूं, किसी तरीके से अपनी डायरेक्शन बदल लूं या कुछ भी कर लूं, पर मैं इसे दूर भागूं। तो ऐसे में वो क्या करेगा, जो इसका पोस्टीरियर भाग है यानी कि जो इसका पिछला भाग होगा वो तो एक पाइवेट की तरह काम करेगा, ठीक है, वो एक पॉइंट की तरह काम करेगा जो एक जगह पे है। और जो उसका एंटीरियर पोर्शन है यानी कि जो इसका ये वाला आगे का हिस्सा है वो क्या करेगा, वो चारों डायरेक्शन में मतलब एक सर्कल की तरह रोटेट करेगा।
और क्या होगा बेसिकली वो अपने आप को ट्रायल एंड एरर मेथड से ओरिएंट करेगा। मतलब जैसे कि मान लीजिए वो इधर गया, उसको फिर से स्टिमुलस मिल गया, तो नहीं ये सही डायरेक्शन नहीं है। फिर वो इधर गया, उसको फिर से स्टिमुलस मिल गया, तो ये भी सही डायरेक्शन नहीं है। फिर वो इधर गया तो उसको स्टिमुलस मिल गया, तो ये भी सही डायरेक्शन नहीं है। फिर फाइनली जब वो इधर मुड़ा तो उसने देखा कि यहाँ पे स्टिमुलस नहीं है, तो वो इसी डायरेक्शन में फिर अपने आप को मूव करता शुरू कर देगा, ये इसी डायरेक्शन में मूव करने लगेगा क्योंकि यहाँ पर इसको वो स्टिमुलस नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके से जो euglena है वो एक अवॉइडिंग रिएक्शन शो करेगा। तो इस वीडियो में हमने पढ़ी euglena के बिहेवियर के बारे में। पहले हमने पढ़ा उसका रिएक्शन टू लाइट और हमने देखा कि वो एक पॉजिटिवली फोटोटैक्टिक ऑर्गेनिज्म है और लाइट के टुवर्ड्स स्विम करता है। फिर हमने देखा उसका शॉक रिएक्शन, जिसे यूज करके euglena अपनी डायरेक्शन को चेंज करता है जब भी उसका जो लाइट सोर्स है उसकी डायरेक्शन बदलती है। फिर हमने पढ़ा उसका अवॉइडिंग रिएक्शन, जो euglena किसी भी मैकेनिकल, केमिकल या थर्मल स्टिमुलस के अगेंस्ट शो करता है, जिसमें वो या तो स्लो डाउन हो जाता है या फिर वो स्टॉप हो जाता है या वो पीछे की साइड मूव करने लग जाता है। euglena की पूरी प्लेलिस्ट देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Take care and stay safe.